हाय एवरीवन, आज हम बनाएंगे aalu paratha. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये पराठा खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे, इसमें डालेंगे दो कप गेहूं का आटा। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे हम गूंध लेंगे। एक बार में ही ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे और आटा को हम न ज़्यादा टाइट गूंधेंगे और न ज़्यादा नरम, मीडियम गूंधेंगे। तो देखिए आटा को हमने गूंध लिया है। अब इसे 10 मिनट के लिए ढक करके छोड़ देंगे। चलिए तब तक हम आलू मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक बाउल में तीन मीडियम साइज के उबले हुए आलू ले लिए हैं। आलू को हमने छीलकर अच्छी तरह से मैश कर लिया है। अब इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला डाल देंगे, थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे, पांच बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे, एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक डाल देंगे, एक बड़ा बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच आमचूर पाउडर डाल देंगे, बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो इसे हमने अच्छी तरह से मिला लिया है। तो अब 10 मिनट हो चुके हैं। अब इसमें से हम थोड़ा सा आटा लेंगे, इसे हम गोल बना लेंगे। देखिए इस तरह से हथेली की सहायता से। अब इसे हम सूखे आटे में लपेटेंगे। अब देखिए इसे इस तरह से कटोरी के जैसा बना लेंगे, इस तरह से घुमाते हुए बना लेंगे। तो हमने कटोरी के जैसा बना लिया है। अब इसमें हम आलू मसाला भर देंगे। इसमें जितना आ सके उतना हम इसमें दबा दबा कर भरेंगे। अब इसे इस तरह से चारों तरफ से घुमाते हुए इसका मुंह बंद कर देंगे। देखिए इस तरह से। और फिर इसे हम हथेली से घुमाते हुए इसे हम गोल कर लेंगे और इसे थोड़ा चिपटा कर देंगे। देखिए इस तरह से। अब फिर हम इसे सूखे आटे में लपेटेंगे। अब इसे हम हल्के हल्के हाथों से बेल लेंगे, ज़्यादा जोर से नहीं बेलेंगे। इस तरह से इसे हम घुमाते हुए बेल लेंगे।
तो देखिए इसे हमने बेल लिया है, न ज़्यादा पतला है और न ज़्यादा मोटा। अब इसे हम एक प्लेट में रख लेंगे। इसी तरह हम सभी पराठे को बेल लेंगे। तो हमने सभी पराठे को बेल लिया है। अब गैस पर हम तवा चढ़ाएंगे। तवा को थोड़ा गर्म होने देंगे। तो अब तवा गर्म हो चुका है। अब इसमें पराठे को डाल देंगे। गैस यहाँ पर मीडियम रखेंगे। पराठे को तुरंत नहीं पलटेंगे, थोड़ी देर बाद पलटेंगे। अब पराठे को पलट देंगे। अब पराठे के ऊपर अच्छी तरह से तेल लगा देंगे। आप चाहे तो घी भी लगा सकते हैं। गैस हम मीडियम ही रखेंगे। थोड़ी देर बाद इसे पलट देंगे और इधर से भी पराठे के ऊपर अच्छी तरह से तेल लगा देंगे। फिर से इसे पलट देंगे और दोनों तरफ से पराठे को पलटते हुए गोल्डन होने तक सेक लेंगे। मीडियम आंच पे ही इसे हम सेकेंगे। तो अब पराठे दोनों तरफ से गोल्डन हो चुके हैं। तो अब इसे हम निकाल लेंगे। इसी तरह हम सभी पराठे को सेक लेंगे। तो आप भी इस तरह से आलू के पराठे बनाकर ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।